इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा अर्नाव गोसवामी की गिरफतारी क्या मजलूम खातून को इनसाफ मिलेगा किसी को भी तू तड़ाक सबाद करने वाला और भाजपाय मोदी हकुमत का कटर हमायती कहने वाले रिपबलिक टिवी के मुद्रियाला अर्नाव गोसवामी को आज गिरफतार किया गा इस गिरफतारी को लेकर पुरे मुलक और खास कर भाजपाय हमातीयों को जबरदस सदमा पहुचा है और फिर चीखना चिलाना शुरूआ इसे किसी और पस मनजर में ले लिया गया बंबई पुलिस ने आज सुबा अर्नाव गोसवामी के घर से गिरफतार किया कई वीडियो भी वाइरल वे जिसमें अर्नाव गोसवामी मुझे पुलिस ने पीटा कहकर पुलिस वैन से चिला रहा था खैर अब इसे सहाफियों के आजादी पर हमला या मीडिया पर हमला प्रेस के आजादी पर हमला कहा जा रहा है भारत का दस्तूर आइन लिखने बोलने की आजादी देता है पत्रकारिता सहाफत जमुरियत का सुतून है और इसके भी अपने कुछ दाइरे है लिहाजा करी रियासत संजराउत ने इस कारवाई से किसी तरह का तालुक ना होने की बात को वाजब किया है वैसे भी देखा जाए तो वजिर आजम नरेंदर मोदी का बैहत करीबी के तोर पर अर्नव गोस्वामी को बताया जाता है और यह अभी कहा जाता है कि अर्नों गोस्वामी पत्रकारिता याने सहाफत कम करता है और संगी विचार धारा और मोधी की शाण में कसीदे ज्यादा पड़ता रहता है इसे कई तस्वीरे वीडियोज वाइरल हुई है जिसमें मोधी और अर्नोगोसवामी का याराना जाहिर होता है अर्नोगोसवामी की गिरफतारी पर एक पर फिर गोधी मीडिया सदमे में जा चुक है अगर इसे किसी भी तरह के इंतकामी कारवाई की नजर से ना देके तो हकीकत मालूम होगी कि जिस तरह मीडिया पर हमले की जो कहानी बनाई जा रही है दरसल कहानी कुछ और ही है अप्तर पर उसने काम किया ता अनुए नाइक ने उसके घर पर जो इंटरियर डिजाइनिंग का काम किया था इसका मैनताना देने की वजय को सभी उसे बार-बार धम की देने लगा आखिर कार अर्नोगोसवामी की जैदती से तंगा कर तन्वाय नाइक ने खुद कुशी कि और मरने से पहले अपने सुसाइट नोट में अरनोगोसवामी का नाम भी लिगा था अभी शीव सेना की हुकूमत भी नहीं थी तब से यह मामला ज Biraz रहा था अरनोगोसामी को लेकर अरनोगोसामी की बेवा ने सोचल मीडिया पर अपना दर्द जाहिर करते हुए कहा के अर्नो गोसवामी सुशान सिंग सिंग को लेकर तो काफी चीखता चिलाता रहता है पर मेरे शोर और सास की मौट के लिए ये खुद अर्नो गोसवामी जुमेदार है लेहादा इसे क्यों गिरफतार नहीं किया जाता और महराश्ट हुकूमत को अर्नो गोसवामी पर कारवाई की मांग भी की थी इसी के मद्य नजर महराश्ट के वजीरे दाखिला देश्मुक ने बताए कि कोई भी हो अगर मुझ्रिम है तो कारवाई हो गया और इसी पसमंजर मेर्नो गोसवामी पर कारवाई की गई क्या वह मजलूम खातून जो अपने बच्चों को लेकर इंसाप क की भीक मांग रही है अगर आज अंसाप मिल रहा है तो उस पर सवाल उठाए क्यों जा रहे हैं सिर्फ इसलिये के मर्कजी हुकूमत का चापलूस है हमेशा मोधी मोधी करता है हमेशा हिंदु मुसलिम का जहर माशरे में खोलता है ट्वीटर पर जस्टिस पर तनवाई के न तक गिरफतारी का हुक्मत तक नाफिस किया गाया था तब यह लोग कहाते अर्नोगोस्वामी की गरफतारी पर अमिच्छा से लेकर हर भाजपाई तिर्मिला उठा ऐसा लगता है कि इनकी दुखती रग किसी ने दबा दी हो तमाम मर्कजी वजीर सकत अलफाजों में मजब मत कर रहे हैं महाराश्ट में अमर्जंसी लगाने तक कि बात कहीं जा रही है आज कल सबसे ज़्यादा तकलीफ तो वह विचारी कंगना रानावत को हो रही है और यह तकलीफ किसी तरह भाजपा का टिकेट हांसिल करने तक होने ही वाली है इसा कहा जा रहा है संजराहुत न तन्वेनाई की बेवा को निर्भया कहा है और भारत के हर निर्भया एनि कि भारत की बेटी है और इनके लिए लड़ना शिवसेना की जिम्मेदारी है इसा भी उन्होंने बता है अगर सही कहा जाए तो शिवसेना को चारों तरफ से घेरने की कोशिश भाजपा कर रही है हर बात को हर मामिले को कॉंग्रेस की तरभी मोडनी की कोशिश भाजपा ये संगी लोग बार-बार कर रहें पर तमाम संगी लीडरान भाजपा की फौज को शिव से ना भारी पड़ रही है इतना जरूर है आगे आने वाले दिनों में शिव से ना किसकदर भाजपा को जवाब देती है इस पर भी सभी कान सभी की नजर रहेंगी यूहीं सिल्सला चलता रहेगा इत्याद देखने के लिए शुक्रिया अल्दाफिस